रास्तामन में शुक्रवार को ट्रक और बस की भीडंत में एक महिला समें तीन लोगों की मौत हो गई और बारे लोग घायल हो गई यह हाथसा ओवर्टेक करने के प्रयास में हुआ एक गंभी घायल को उधैपुर रेफर कर दिया गया टककर इतनी भीशन थे कि भीडंत के बार डंपर पलट गया और बस का एक तरप का हिस्सा बुरी तरह शतिगरस्त हो गया यह दुरगर्णन जब हुई जब एक प्राइविट बस गुजरात के सूरस से राश्तान में भील वाड़ा के आसिंद जा रही थी रासमज जिले में नेशनल हाईवे 8 पर कांक रोली के पास से यह बस निकल रही थी पिपरडव असे श्टेंड के पास बस ने आगे चल रहे एक डंपर को ओवर टेक करने का प्रयास किया इसी दुरान एर नियंतरित हो जाने से बस डंपर से जाटक राई पुलिस ने वहाँ पहुँचकर घायलों को पास के अस्पताल पहुचाया जहां डॉक्षोड ने तीन को मरत घोशित कर दिया हास्से में 12 लोग घायलों है वहीं घायलों में एक की हालत नाजुक होने पर उसे उध्यप्र रेफर कर दिया गया दुरगटनमे मरने वालों में बडोदरा गुजरात निवासी मीरा बेन मदनलाल और एक अन्य वेक्ति शामिल है